सारे बच्चे सुन लो, रिवीजन अगर सर भी नहीं करेंगे ना तो सर भी भूल जाएंगे, और आप नहीं करोगे तो आप भी, आप तो पक्का ही भूल जाओगे। रिवाइज करते रहा करो। जॉर्डन की अमान। चलिए क्वेश्चन बताइए। अभी बताया था डेड सी, और याद रखना दुनिया का सबसे निचले स्तर का जगह है, lowest place in world, Dead Sea, Jordan Israel के बीच में, बड़ा नमकीन है। अभी बताया था मैंने यार, हाँ, कितने ग्राम पर लीटर ऑफ वाटर, साढ़े तीन सौ ग्राम। बताओ, नमक की तो बोरी बोरी निकाल लो इसमें से, साढ़े तीन सौ ग्राम। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट। ये देखो जॉर्डन इसराइल के बीच में, इसमें जाओ ऐसे लेट जाओ, अखबार पढ़ते रहो, डूबोगे ही नहीं सारे बच्चे, ठीक है। जॉर्डन इसराइल, कौन जाएगा इसमें नमक में नहाने। एवरेज सैलिनिटी, अब देखो समुद्र में कितना होता है, कितना पार्ट समुद्र में बताया था मैंने, समुद्र में होता है तैंतीस से लेके सैंतीस तक, तो एवरेज हम मान लेते हैं थर्टी फाइव। किसमें? थर्टी फाइव पार्ट्स। पार्ट्स का मतलब मान लो हजार, थाउजेंड में ना, यानी हजार केजी है ना, तो उसमें थर्टी फाइव केजी, तो लगभग पॉइंट थ्री परसेंट हो गया ना, पॉइंट थ्री फाइव परसेंट। यार मैथ्स तो तेज है तुम लोगों की, मुझे पता है मैथ्स तेज है तुम्हारी, है ना, जीके और साइंस भी ठीक ही है। चलिए तो ऑप्शन क्या होगा? Option first thirty five, good, thirty five होगा। क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है ना। एवरेज सैलिनिटी और डेड सी की तो बहुत ही भयंकर है, दस गुना ज्यादा है। देखो आमतौर पे जो ओशियंस होते हैं उनसे दस गुना ज्यादा, तो भाई तैरेगा ही ना यार, नमक डाल दोगे पानी में तो रॉटन एग भी तैरने लग जाता है, अंडा तो फ्रेश एग भी तैरता है। ये देखो सी डाल दिया है, डेड सी की जगह कोई और सी है। Ocean bodies and seas contain large amount dissolve, क्या होता है ओशियन में और सी में सबसे ज्यादा क्या होता है? ओशियन सी में मैग्नीशियम, आयरन, पोटेशियम। एक चीज नोट कर लीजिए, नोट करिए एक चीज, आयरन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? बताया था कल मैंने मिनरल, कल मैं भूल गया था बताना, एनीमिया। अगर आयरन की कमी होगी तो भी एनीमिया, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होगी तो भी एनीमिया, बी नाइन की कमी होगी तो भी एनीमिया। और प्रोटीन की कमी से कवाशियोरकर, लिख लो, प्रोटीन की डिफिशियंसी से कवाशियोरकर, लिखिए फटाफट, कवाशियोरकर। भाई नोट कर लो, नोट कर लो भाई मेरे, नोट करो। और पता है मुझे ये भी ध्यान है कि परसों की क्लास में मैं क्या इंपॉर्टेंट बताना भूल गया था, मुझे अभी भी याद है, मैं बताऊंगा अभी। और मेरे को याद दिलाना एक बच्चा कि सर कुछ बताना था परसों की क्लास का। चलो क्या होगा इसमें सबसे इंपॉर्टेंट? थर्ड, सॉल्ट होता है भाई, नमक होता है समुद्र के पानी में। और क्या हीरे जवाहरात थोड़ी मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट देख लेते हैं, फटाफट खत्म करना है। Which of the following is are the major source of fresh water? Fresh water का मेजर सोर्स, जल्दी, सबसे बड़ा सोर्स फ्रेश वाटर का इनमें से कौन सा है? ऑप्शन देखो पहले ध्यान से, ऑप्शन कह रहा है फ्रेश वाटर का सोर्स इनमें से कौन सा है, major source of fresh water. Option सबसे बड़ा सोर्स। बहुत गलती कर रहे हैं बच्चे, है ना, ध्यान से पढ़ो, ध्यान से। साहिल सही कह रहा है, साहिल इज राइट। पृथ्वीराज जल्दी बताओ यार, तीनों ही तो है यार फ्रेश, फ्रेश वाटर के सोर्स, तीनों फ्रेश वाटर के सोर्स हैं। आंसर बदलो। देखो ये बोल रहा है कि major source of fresh water, तो रिवर भी फ्रेश वाटर का सोर्स है, पॉन्ड भी, ग्लेशियर भी, तीनों का लिखो, तीनों में फ्रेश वाटर के सोर्स, क्या दिक्कत है बताओ। चलिए तीनों, तीनों फ्रेश वाटर के फ्रेश वो है best source, ponds, lake, river, well, underground water. लेकिन याद रखना फ्रेश वाटर का जब सबसे बड़ा सोर्स पूछेगा तो ground water, water from the land and sea. पढ़िए क्वेश्चन, बताइए क्या होगा आंसर। इसका आंसर जिसने गलत बताया कल से वो क्लास में ऐड नहीं करा जाएगा, क्योंकि फिर मुझे गुस्सा आ जाएगा। और वाटर साइकिल का दूसरा नाम क्या होता है बच्चों? वेरी गुड, वाटर साइकिल सारे सही बता रहे हैं, गुड, थम्स अप करो सारे बच्चे, बच्चे को थम्स अप दिखाओ, सारे thumbs up, very good. Water cycle का दूसरा नाम हाइड्रोलॉजिकल साइकिल लिख लीजिए, hydrological cycle, hydrological cycle, hydro, hydrologic cycle भी बोल देते हैं, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, हाइड्रो मीन्स पानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन आएँगे आपके उसमें। The process by which water changes into vapour in atmosphere, बताइए एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर्स में चेंज होता है एटमॉस्फेयर में। पृथ्वीराज लेटना नहीं है बेटा, लेट के नहीं पढ़ते। आप पृथ्वीराज ध्यान से पढ़ लो, लेट होगा तो तुम्हें समझ नहीं आएगा, आंसर गलत बता रहे हो, ठीक है ना, ध्यान से देखो, अभी भी आंसर गलत बता रहे हो। Water changes into vapours in the atmosphere, तो वेपर्स में बड़ा प्रोसेस कौन सा होता है? इवेपोरेशन। ट्रांसपीरेशन से तो थोड़ा सा पानी ऊपर जाएगा, ओशियन से सबसे ज्यादा पानी जाता है ना, इवेपोरेशन। हाँ शानवी सही कह रही है, वेरी गुड, क्रिस्टी भी सही कह रही है, विनायक भी सही कह रहा है, सारे बच्चे सही कह रहे हैं। एक दो, एक दो बच्चे हैं इसमें खिलाड़ी जो क्या कर रहे हैं, कहीं और दिमाग है उनका। चलिए, where is the Kunchikala fall? Kunchikala fall कहाँ पर है? जोग फॉल जहाँ पर है, Jog fall highest in India, जहाँ पर जोग फॉल है वहीं पर तो कुंचिकल फॉल है। चलिए दिखाते हैं। तमिलनाडु एक अकेला राज्य ऐसा है जिसने सबसे पहले वाटर हार्वेस्टिंग की। लिखिए, तमिलनाडु इंट्रोड्यूस वाटर हार्वेस्टिंग सबसे पहले, तमिलनाडु ने सबसे पहले water harvesting, rain water harvesting first introduce by Tamil Nadu, लिख लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, कर्नाटक कहाँ पे है? ये इंडिया का मैप और ये मेरा बे ऑफ बंगाल, बार बार नहीं बताऊँगा, ये अरेबियन सी और ये देखो कर्नाटका, सारे बच्चे ध्यान से देखो। और यहीं पर क्या है? जोग फॉल।
कर्नाटका जोग फॉल। तो कर्नाटका को अगर पूछेंगे कोई कोई आपसे पूछे कि कर्नाटका कौन से कोस्टल पे है, अरेबियन सी के बगल में या बे ऑफ बंगाल के, तो क्या कहोगे आप? Arabian Sea. Karnataka Arabian Sea की तरफ है ना, और तमिलनाडु इधर बे ऑफ बंगाल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, ये सब Bay of Bengal, West Bengal, Bay of Bengal. Arabian Sea समझ में आ गया? कर्नाटका अरेबियन सी की सब तरफ है, ठीक है। और मैं आप लोग की तरफ हूं। चलो फटाफट करते हैं। Which among the following is the highest waterfall in India? Question आ गया है क्योंकि ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। जोग फॉल वाटर से जुड़ा हुआ है ना, वाटर से जुड़ा हुआ। कुंचिकल फॉल कहां पर है? कुंचिकल अभी पड़ा, कर्नाटका, याद रहेगा। Kunchikal fall. Elephant fall Meghalaya में है, कहां पर है? मेघालय, शिलोंग में, इसकी राजधानी शिलोंग के पास, मेघालय की राजधानी शिलोंग। जॉर्डन की अमान बताई थी। मेघालय, मेघालय सेवन सिस्टर्स में आता है, ठीक है। सेवन सिस्टर्स में सिक्किम नहीं आता है, याद रखना, ठीक है, गलती मत करना। ये देख लो, जोग फॉल यहीं पर है, ये देखो, ये रहा कर्नाटका में, और कर्नाटका अरेबियन सी, ये रहा जोग फॉल, और यहीं पर कुंचिकल फॉल भी है। ये रहा जोग फॉल, देख लो बच्चों, जोग फॉल ऐसे गिरता है झरना, भारत का सबसे ऊंचा झरना जोग फॉल कर्नाटका में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Dash is the place where Alaknanda Bhagirathi meet, जहां पर अलकनंदा और भागीरथी मिलती हैं। ऐसे करके अलकनंदा आती है, ऐसे करके भागीरथी आती है, यहाँ पर मिलती हैं। इस जगह को क्या कहते हैं? आगे तो ये गंगा बनी जाती है, पहले गंगा का नाम गंगा थोड़ी रहता है। यहाँ से कौन आती है? भागीरथी, और यहाँ से आती है अलकनंदा। बताओ ऑप्शन बताओ जल्दी से, ऑप्शन। अलकनंदा आएगी, भागीरथी आएगी, मुझे, मुझे ऑप्शन चाहिए, ऑप्शन। हाँ ठीक है, कौन बता रहा है? दो सेकंड, सेकंड आ रहा है। एक बच्चा कह रहा है हरिद्वार। ये जो हरिद्वार है देखो, अभी देखना गंगा यहां से पहुंची आगे, ये कोई भी जगह है एक्स वाई जेड, यहां से पहुंचेगी गंगा ऋषिकेश। कहाँ पहुंचेगी? आप दिमाग का डाउट दूर कर लो, ऋषिकेश में वो गंगा ही रहती है, याद रखना। गंगा बनकर पहुंचेगी, फिर पहुंचेगी हरिद्वार गंगा बनकर, और इसके बाद इसका सफर होगा इलाहाबाद प्रयाग, गंगा बनकर प्रयाग इलाहाबाद। इसके बाद जाएगी वाराणसी, वाराणसी भी जाएगी गंगा बनकर, वाराणसी से जाएगी कहाँ पर? बिहार, पटना होती हुई, भागलपुर होती हुई बंगाल, बे ऑफ बंगाल तक जाएगी गंगा बनकर। अब तो बता दो, <laughs> अब बच्चे कह रहे हैं सेकंड ऑप्शन। अब बचा ही क्या है, जब ऋषिकेश में भी गंगा बनी रही, इलाहाबाद में भी गंगा, हरिद्वार में भी गंगा, तो Devprayag. Devprayag is the place where Alaknanda and Bhagirathi meet. दो नदियां मिलकर गंगा का निर्माण करती हैं। अलकनंदा में, देवप्रयाग में, देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा मिलती हैं और कहलाती है गंगा। देख लो आपके सामने गंगा जी, ये यमुनोत्री देख लो, यहाँ से निकली यमुनोत्री अलग, और गंगा और गंगा और यमुना मिलेंगी प्रयाग में। लिख लो, इलाहाबाद प्रयाग में, प्रयागराज में, इलाहाबाद में गंगा यमुना सरस्वती मिलती है ना, त्रिवेणी संगम वहां पर है त्रिवेणी। तो ये यमुना जो है ना कहाँ मिलेगी? यमुना का गंगा से मिलन होगा कहाँ पर? ये आई गंगा कहाँ पर? इलाहाबाद में। याद रखना इलाहाबाद प्रयागराज बोलते हैं हम। आपके सामने ऑप्शन आएगा प्रयागराज, क्या नाम है? प्रयागराज, प्रयागराज संगम भी बोलते हैं, त्रिवेणी भी बोलते हैं, ठीक है। तो गंगा जी देख लो, अब इधर मैप पे देख लो एक बार, ये देखो गंगा जी से बहुत सारी नदियां मिलती हैं, धौली गंगा बद्रीनाथ में यहाँ से आती है, कोई दिक्कत नहीं। ये भागीरथी आई कहाँ से? गंगोत्री से, गंगोत्री ये रहा, गंगोत्री से आई भागीरथी। उसके बाद ये स, ये आ रही है अलकनंदा कहाँ से? बद्रीनाथ से। ये अलकनंदा आ रही है, इससे बहुत सारी नदियां मिलती रहती है, विष्णु प्रयाग में धौली गंगा मिलती है, फिर ये मंदाकिनी मिलती है कहाँ पर? इस जगह पे, ठीक है। फिर पिंडार आके मिल जाती है, कर्ण प्रयाग में पिंडार और मंदाकिनी मिल जाती है। मेन क्वेश्चन is, Devprayag में अलकनंदा आई और मिली किससे? भागीरथी से, और उसके बाद ये कहलाई गंगा का पानी निर्मल, गंगा मैया, ठीक है। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी मिलकर बन जाती है गंगा, और गंगा यमुना से, याद लिखो आगरा किस नदी के किनारे बसा है? आगरा यमुना नदी के किनारे बसा है, लिख लो, गंगा मत लिख देना। आगरा जो है वो यमुना के किनारे है। देखो ये ये आगरा से होती हुई जाएगी और फिर कहाँ मिलेगी? इलाहाबाद में मुलाकात होगी, यमुना की मुलाकात होगी इलाहाबाद प्रयागराज में, ठीक है ना, पहले नहीं होती। और कानपुर लिख लो, कानपुर गंगा के किनारे है, याद रख लेना। लखनऊ शहर कौन सी नदी के किनारे, कौन बच्चा बता रहा है? फटाफट बता दो, मन खुश हो जाएगा। कौन बच्चा बता रहा है? लखनऊ, लखनऊ शहर कौन सी नदी के किनारे बसा है, कौन बताएगा? अरे ये बता रहे हैं यादव, अर्जुन, आर्यन सिंह यादव, ये नीचे नीचे, हाँ। लखनऊ कौन सी नदी के किनारे बसा है? सारे बच्चे सुनेंगे, लिख लेंगे, जल्दी बताओ।
सर गंगा।
अरे लखनऊ गोमती के किनारे बसा है, लिखो गोमती नदी के किनारे लखनऊ बसा है, लिखो। Lucknow is situated at the bank of river Gomti. आ जाता है क्वेश्चन बेटा, कानपुर कौन सी नदी के किनारे है? गंगा। लखनऊ गोमती के किनारे है, ठीक है, याद रखना गोमती के किनारे है लखनऊ। चलो उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे है, ऐसे पढ़ा करो, पढ़ने का तरीका है। Ganga river falls into which of the following water body? Ganga किसमें गिरती है? हाँ बेटा बताओ।
सर।
आपने बोला था सर गंगा और यमुना कहाँ पे मिलती है सर?
प्रयागराज इलाहाबाद में बेटा।
सर।
इस तरह मेरे को तो मैप भी बनाना नहीं आ रहा है, दिक्कत परेशानी। ये बे ऑफ बंगाल और ये अरेबियन सी। अब बताओ गंगा कहाँ पे गिरेगी? ऑप्शन जल्दी, ऑप्शन बोलो जल्दी, ऑप्शन कौन सा? गंगा कहाँ पर गिरती है जाके? पृथ्वीराज ऑप्शन नहीं आ रहा है। बे ऑफ बंगाल बिल्कुल सही, उत्तराखंड से चालू होती है और गंगा घूमती हुई आएगी, बे ऑफ बंगाल में गिर जाएगी। याद रहना चाहिए बे ऑफ बंगाल। कुछ बच्चों, मुझे लग रहा है कुछ बच्चों की गंगा पैसिफिक ओशियन में गिरेगी, कुछ की मुझे लग रहा है <laughs> कुछ की पैसिफिक ओशियन। देख लो ये हरिद्वार, ये देखो यहाँ से चली और अलकनंदा मंदाकिनी मिल गई कहाँ पे? देवप्रयाग में। फिर आई ऋषिकेश से हरिद्वार, फिर मुजफ्फरनगर, मेरठ, फिर बरेली, अलीगढ़, कानपुर, रायबरेली, इलाहाबाद, वाराणसी, और इलाहाबाद में आके जमुना मिल गई है। देखो यहाँ पर इलाहाबाद में आके कौन मिल गई? यमुना, याद रखना। चलिए देख लेते हैं बंगाल की खाड़ी में गिरा दिया हमने किसको। Which of the following is the longest river in the India? India की सबसे बड़ी नदी, जल्दी, इंडिया की सबसे बड़ी नदी। चलो बच्चों ने बता दी गंगा। अगर मैं यहाँ लिख दूं which is the, यहाँ पे लिख दूं साउथ, फिर क्या करोगे? लिख दूं साउथ इंडिया की सबसे बड़ी नदी, सबसे बड़ी नदी साउथ इंडिया की, वेरी गुड। नर्मदा, नर्मदा जो है बेटा वो रिफ्ट वैली में बहती है, बताया था ना रिफ्ट वैली विंध्य माउंटेन और सतपुड़ा के बीच में, रिफ्ट वैली विंध्य माउंटेन और सतपुड़ा के बीच में। विंध्य माउंटेन वो था जो नॉर्थ इंडिया को साउथ इंडिया से बांटता था, विंध्य माउंटेन, याद रखना। चलिए गोदावरी हो गया सबसे बड़ी नदी साउथ की, ये तो मेरे को भी नहीं पता था फिफ्थ क्लास में, बच्चों को पता है। ये हो गया हरिद्वार। चलो हरिद्वार में गंगा जी बन जाती हैं, ऋषिकेश से ही गंगा जी शुरू हो जाती हैं। अरे देवप्रयाग से गंगा जी शुरू हो जाएंगी यार, देवप्रयाग के बाद ही गंगा जी, ऋषिकेश, उसके बाद ये हरिद्वार, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Mississippi river कौन से, मिसिसिपी, मिसिसिपी रिवर कौन से कॉन्टिनेंट, कौन से कॉन्टिनेंट पे थी? एक था नहीं ऐसे करके पूंछ जैसा, ऐसे करके पूंछ जैसा, ये कौन सा? North America, very good. Mississippi कौन से देश में बहती है? यूएसए में। यूएसए की राजधानी सर वॉशिंगटन, वॉशिंगटन डीसी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट। ये देख लो मिसिसिपी, ये आ गया ना पूंछ जैसा, क्या बोल रहा था मैं, ये देख लो नॉर्थ अमेरिका, बच्चों को समझ में आ रहा है पूरा पूरा।
सर
मिसिसिपी, हाँ बोलाओ बेटा।
सर और सर वॉशिंगटन डीसी जो यूएसए की कैपिटल है सर, वो सर ये यूएसए फर्स्ट प्रेसिडेंट के नाम से रखा गया था
हम्म हाँ हाँ हाँ, वॉशिंगटन डीसी, ठीक है। न्यूयॉर्क हुडसन नदी के किनारे बसा हुआ है, वॉशिंगटन पेरोटेक नदी के किनारे बसा हुआ है। ये सब देखा करो कभी कभी, जैसे पढ़ते पढ़ते थक जाते हो ना, तो कुछ क्वेश्चन ऐसे देख लिया करो कि कौन सा शहर जो मशहूर है। जैसे पेरिस जो है वो सीन नदी के किनारे बसा हुआ है, पेरिस फ्रांस की राजधानी, पेरिस किसके किनारे, सीन नदी। तो ये सब देखा करो, इससे क्या होगा, आपका जीके बढ़ेगा। तो आपका जो वन मार्क क्वेश्चन गलत भी हो रहा होगा ना एग्जाम में, फटाफट आपके दो तीन नंबर बढ़ जाएंगे या आपके काम आएगा। लेकिन जब पढ़ाई से थक जाओ तो फोन उठाओ, चलो नदियां देखते हैं कहाँ पे कौन सी है। चलो चलिए, तो मिसिसिपी और मिसूरी, सबसे बड़ी नदी मिसूरी है, याद रखना, वो नॉर्थ अमेरिका की। Which is the longest river in Europe, Europe की सबसे बड़ी नदी। जल्दी डांस करते हैं बताओ सारे बच्चे, बिल्कुल एंजॉय में रहो। हाँ चलो, वोल्गा रिवर, सबसे बड़ी रिवर कौन सी, वोल्गा। ये देखो नीदरलैंड, बेल्जियम, जर्मनी, चेजिया, ऑस्ट्रिया जिसकी राजधानी हंगरी। हाँ बेटा, हाँ very good, sea Volga, Hungary, Budapest, Romania से होती हुई ये गई ब्लैक सी में। कहाँ पे गई, ब्लैक सी। वोल्गा सबसे बड़ी नदी, लेकिन ये वोल्गा नहीं थी, ये थी डैन्यूब रिवर। ये मैंने डैन्यूब बताई है आपको। बच्चे बोले जा रहे हैं हाँ ठीक है ठीक है सर, ठीक है सर, बता रहे हैं सर, ठीक है सर। ऐसे थोड़ी ये डैन्यूब रिवर थी, ये ऑस्ट्रिया वियना से होकर निकलती है, नीदरलैंड से, ये डैन्यूब रिवर है। तो लिख लो, डैन्यूब रिवर यूरोप में बहती है, इंपॉर्टेंट है, आती है, इसलिए मैंने डाला इसको। डैन्यूब रिवर यूरोप में बहती है। चलो वोल्गा भी दिखा देते हैं आपको। वोल्गा रशिया में बहती है, रशिया के उस वाले पार्ट में बहती है वोल्गा जहां पर यूरोप है। रशिया आधा कहाँ पे, रशिया यूरोप में भी है ना थोड़ा सा, तो यूरोप वाले पार्ट में बहती है कौन, वोल्गा, सबसे बड़ी नदी किसकी, ये वोल्गा ही तो है और ये रशिया ही तो है, यहाँ से बटा हुआ है ये पूरा का पूरा, ये सारा कहाँ पे आ गया रशिया, ये पूरा का पूरा तो आ गया एशिया में, ये तो आ गया एशिया है ना, और इधर वाला कहाँ गया, इधर वाला ये वाला पार्ट जो आ गया, ये आ गया आपका यूरोप में, ठीक है। तो इजिप्ट अफ्रीका और एशिया में आता है और रशिया भी एशिया और यूरोप में आता है। तो रशिया के यूरोप वाले पार्ट में बहती है, तो यूरोप की तो हुई है, यूरोप की तो कहलाएगी ना वोल्गा। तो वोल्गा ये नदी हो गई। चलो ये डैन्यूब की कहानी थी, बस बोले जा रहे हैं यस सर यस सर, ठीक है सर। चलिए चलते हैं, निराश नहीं होना बेटा। सैड क्यों बैठे हो सारे, मजा नहीं आ रहा क्या? मजा नहीं आ रहा, मजा नहीं आ रहा, नॉलेज बढ़ रही है, मजा नहीं आ रहा। जब क्वेश्चन मिलेंगे तब ज्यादा मजा आएगा सर। क्वेश्चन एग्जाम में, which is the largest river in the world in terms of discharge of water, in terms of discharge of water largest river in the world, world की सबसे बड़ी नदी कौन सी है in terms of discharge of water? One, very good very good, Amazon river.
sir.
हाँ बेटा,
मतलब आपने सर बोला था कि डेन्यूब रिवर।
सर वोल्गा मतलब नहीं है क्या?
क्या चीज में समझा नहीं, क्या कह रहे हैं?
सर मतलब जैसे सर आपने बोला था यूरोप की सबसे लार्ज लार्जेस्ट रिवर
यूरोप की यूरोप की सबसे बड़ी नदी वोल्गा है, लेकिन डैन्यूब भी फेमस नदी है, बड़े शहरों से होकर गुजरती है। कभी कभी आता है कि ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया की राजधानी वेनिया is Vienna is situated on banks of the river, तो वो डेन्यूब का नाम आता है। तो डेन्यूब इंपॉर्टेंट नदी है। जैसे लंदन लंदन थेम्स नदी के किनारे बसा हुआ है, तो थेम्स मशहूर हो गई ना भाई, लंदन छोटा शहर थोड़ी है, लंदन का नाम आ सकता है थेम्स के किनारे। तो लंदन के किनारे कभी कभी नदी का नाम जाना जाता है अपनी खासियत से, लेकिन कभी कभी शहर की खासियत से कोई छोटी नदी भी मशहूर हो जाती है। तो London is situated at the bank of Thames, ठीक है। न्यूयॉर्क हुडसन के किनारे, अब हुडसन तो नहीं है ना दुनिया की सबसे बड़ी, तो वोल्गा यूरोप की सबसे बड़ी है, पर डेन्यूब फेमस है क्योंकि कई इंपॉर्टेंट सिटीज से होके गुजरती है, कई कंट्रियों की कैपिटल से होके गुजर रही है, ठीक है ना। ऑस्ट्रिया वियना से गुजर रही है, नीदरलैंड से गुजर रही है, आगे आपने देखा है ना कई सारी कंट्रीज। तो डेन्यूब भी फेमस रिवर है यूरोप की, पूछ लेते हैं कि डेन्यूब नदी किस कॉन्टिनेंट में है, ये पूछ लिया जाता है, ठीक है बेटा, ठीक है। चलिए डिस्चार्ज ऑफ वॉल्यूम, बच्चों को समझ में आ गया, पानी की बात कर रहा है ये तो अमेजन, और लंबाई की बात करता ना तो नील रिवर देता ऑप्शन में, तो नील, और ऑप्शन में नील भी देता तो हम इसको लगाते ही ना। देख लो ऐसे फैली हुई है पूरी, पेरू से निकलती है और ब्राजील को घेरती हुई बोलीविया, पेरू, लीमा इसकी राजधानी, ब्राजील की ब्राजीलिया, यहां से निकलती हुई कहां जाएगी? एटलांटिक ओशियन में, ठीक है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। पेरू, ये आदत डाल लो, वर्ल्ड मैप देखने की आदत डालो बच्चों, कोई भी पढ़ते हो वर्ल्ड मैप देखो। चलिए next question, which is the longest river in the world? सबसे बड़ी रिवर, आप पूछ सीधे सीधे पूछ लिया उसने longest river in the world, सबसे बड़ी। कॉन्टिनेंट बोलो, कॉन्टिनेंट बोलो, कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट। शानवी से बात कराओ, शानवी कॉन्टिनेंट बोलो बेटा। नील तो मुझे पता है, कॉन्टिनेंट, नील रिवर कौन से कॉन्टिनेंट पर है? शानवी मेरे नीचे, मेरे नीचे,
सर नील नील रिवर का कॉन्टिनेंट
हाँ नील रिवर। ये तो वेरी इजी है, मेरे बच्चे बता ही देंगे, मुझे पता है, मैंने पढ़ा दिया।
sir Africa
हाँ
Africa.
Africa, yes Africa, Nile river Africa की सबसे बड़ी नदी और दुनिया की भी सबसे बड़ी नदी। सारे थम्स अप करो शानवी को, सारे बच्चे थम्स अप करो, शानवी को थम्स अप करो, आपकी क्लासमेट है, ठीक है ना, बैचमेट है। चलो सारे बच्चे चलो देख लो, अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी निकलती है लेक विक्टोरिया से, ये निकलती है सूडान से होती हुई जाएगी, देखना सूडान के जुम्बा, खार्तूम इसकी राजधानी, साउथ सूडान, और देखो कहाँ जाएगी, ये जा रही है नील रिवर, इजिप्ट के कायरो से होती हुई ये गई, कहां पर? मेडिटेरेनियन सी में। गई ना नील रिवर, कितनी लंबी है ये नील रिवर, ठीक। चलिए, व्हाइट नील में ब्लू नील, ब्लू नील में व्हाइट नील मिल जाती है तो और बड़ी हो जाती है। आर्कटिक ओशियन कहां पर है, जल्दी बताओ। आर्कटिक ओशियन देखो, अर्थ को हेमिस्फीयर, चलो अर्थ को कैसे बांटा गया है ये देखो, याद रखना, जब इक्वेटर बांटता है अर्थ को, लैटिट्यूड बांटता है, तो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ऊपर वाला और नीचे वाला साउदर्न हेमिस्फीयर, याद रखना नॉर्दर्न साउदर्न। और जब पहले समझ लो, पहले समझ लो, उसके बाद में जब लॉन्गिट्यूड बांटता है तो ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर और ये ईस्टर्न। समझ में आ गई बात? लैटिट्यूड बांटेगा, लैटिट्यूड समझते हो? लैटिट्यूड समझ में आता है सब बच्चों को? इमेजिनरी लाइंस होती है बेटा, इमेजिनरी लाइंस होती है अर्थ पर, जो लाइन हॉरिजॉन्टल होती है ऐसे ऐसे, देखो ऐसे ऐसे ग्लोब पर, अगर कोई ग्लोब गोल है तो ऐसे ऐसे लाइन होती है ना, ऐसे ऐसे, ये तो होती है हमारी लैटिट्यूड। क्या होती है? लैटिट्यूड। और जो लाइन ऐसे होती है, देखो ऐसे ऐसे, ये होती है हमारी लॉन्गिट्यूड। तो जो, हाँ,
सर और रस, सर और रस, सर, रशिया से जो है ना ग्यारह लॉन्गिट्यूड सर पास हुए सर।
ग्यारह टाइम जोन है, ग्यारह लॉन्गिट्यूड क्या, ग्यारह टाइम जोन है रशिया के, क्योंकि रशिया बहुत बड़ा है। हमारे पास एक ही टाइम जोन है, इंडिया में कहीं भी जाओगे टाइम एक ही हो रहा होगा, रशिया में ग्यारह जगह ग्यारह तरह का टाइम हो रहा होगा, ठीक है, क्योंकि रशिया बहुत बड़ा है ना। तो लार्जेस्ट कंट्री कौन सी हुई पूरे पूरी दुनिया की? सबसे बड़ी country Russia. Russia is the largest in area, सबसे बड़ा रशिया, फिर कनाडा, फिर कौन सा? कनाडा। चलिए, और पॉपुलेशन में चाइना सबसे ऊपर, उसके बाद हम, पॉपुलेशन में सबसे आगे चाइना, उसके बाद हम, क्योंकि हम लोगों को तो पॉपुलेशन में अब चाइना को भी पीछे छोड़ना है ना, हमने रिकॉर्ड बनाना है। पॉपुलेशन बहुत खतरनाक है बेटा, सारा पूरा डामाडोल कर देगी इकोनॉमी को। चलिए तो बताओ अब कहां पर है भैया Arctic Ocean? Arctic Ocean northern hemisphere में, yes, Arctic Ocean is in northern hemisphere, क्योंकि साउदर्न ओशियन है नीचे और आर्कटिक ओशियन है ऊपर। ये बात बच्चे पढ़ चुके हैं, याद रहेगा कि आर्कटिक ओशियन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, यानी कि अगर मैं इक्वेटर से बांटूं तो ये वाला नॉर्दर्न और ये वाला साउदर्न हेमिस्फीयर। तो एशिया हमारा, एशिया कहां पे आता है? एशिया पूरा पूरा आता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, नॉर्थ ईस्टर्न हेमिस्फीयर होता है। एशिया लगभग लगभग नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर में आता है। समझ में आ रही है बात? पूछ लेते हैं कि एशिया कहां पर है? नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर में। चलिए, मजा आता है यार, ब्रिगेडियर कर्नल को पढ़ा रहा हूँ, मजा तो आएगा ही, आगे बन जाएंगे तो फिर याद रखेंगे सर, सर ने पढ़ाया था। चलिए आर्कटिक ओशन देख भी लीजिए, ये रहा आपके, यानी कि नॉर्थ पोल होगा ना यहाँ पे, अगर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है तो क्या बोलते हो, नॉर्थ पोल, समझ में आती है बात, नॉर्थ पोल। ये दिख रहा है ग्लोब, मैंने ग्लोब को ऊपर से कैमरे से फोटो खींच लिया अपने ग्लोब का। ये देखो नॉर्थ पोल आर्कटिक ओशियन और साउथ पोल पे साउदर्न ओशियन होगा ना। चलें नेक्स्ट देख लें। ओके रिपोर्ट, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? सही बताओ, सच सच बताओ भाई, अब मजा आया कि नहीं आया? कुछ नया सीखा कि नहीं? <laughs> बच्चे कर रहे हैं फर्स्ट क्लास, ठीक, गुड। क्रिस्टी, क्रिस्टी, शानवी, शानवी मजा आ रहा है, वेरी गुड, यही तो चाहिए मुझे। The Suez canal connects, अभी बताया था Suez canal, Suez canal connect करती है किसको, किससे? मैंने विनायक को रिपीट भी किया था। Suez canal connects Mediterranean Sea and Red Sea, Red Sea को मेडिटेरियन सी से जोड़ती है, सोचना ही नहीं है। चलिए, वाह भाई वाह, बच्चे ये भी आंसर देंगे, मुझे उम्मीद नहीं थी। देखो रेड सी ये रहा इजिप्ट, और ये देखो एशिया का सऊदी अरेबिया के बीच में ये रहा रेड सी, दिख रहा है सबको? रेड सी विजिबल तो थम्स अप दिखाएंगे। Red Sea visible, very good. Red Sea के बगल में से रास्ता जा रहा है, दिख रहा है आपको? दिख रहा है ये टोपी जैसा, ये टोपी जैसा रास्ता ये दिख रहा है, इसी को तो बोलते हैं क्या, ये यहाँ से जा रहा है, यहाँ से इसी रास्ते के आगे से, यहाँ से क्या है, एक कैनाल निकली हुई है जिसे हम क्या बोलते हैं, स्यूज कैनाल। ये टोपी जैसे रास्ते के आगे से क्या जा रहा है, स्यूज कैनाल। और ये मेडिटेरेनियन सी को रेड सी से कनेक्ट कर देती है, यानी रेड सी में अगर शिप है तो वो यहाँ से पास होता हुआ आराम से मेडिटेरेनियन सी में चला जाएगा। और ये अफ्रीका का इजिप्ट है, तो यहाँ से कोई नदी निकलती होगी, नदी कौन सी नदी, इजिप्ट है तो अफ्रीका का दुनिया की सबसे बड़ी नदी, अरे नील रिवर, भूल गए। ऐसे ही तो कनेक्ट करना चाहिए, जीके को ऐसे ही कनेक्ट करना चाहिए। चलिए, which is the smallest ocean in the world, विश्व में सबसे छोटा ओशियन, सबसे छोटा, पहले सबके आंसर आएंगे तभी मैं आगे बढ़ूंगा। सबके आंसर डांस करते हुए आ रहे हैं, वेरी गुड, सबके आंसर आ रहे हैं। Arctic ocean, good, Arctic ocean, ठीक है ना। और आर्कटिक ओशियन मैंने बता दिया नॉर्थ पोल में है, ठीक है ना, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। चलिए आर्कटिक है कहां पर सर, चलिए देख लेते हैं।
आर्कटिक ओशियन कहाँ पर है? ये देख लो ऊपर, ये रहा, दिख रहा है जितना दूर में ये आर्कटिक सबसे छोटा है। और पैसिफिक देखो, पैसिफिक तो शुरू होता है तो खत्म ही नहीं होता। ये देखो पैसिफिक, इधर पीछे भी है पैसिफिक, क्योंकि पीछे से पूरा कवर कर रखा है ना इसने एशिया और अमेरिका के बीच में। एशिया और अमेरिका को तो बांटता है प्रशांत महासागर, पूरा कवर ही कर डाला है इसने, है ना। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रशांत महासागर की बात हुई है तो प्रशांत महासागर का क्वेश्चन भी ले लो। चलो, largest ocean in the world, world का सबसे बड़ा ओशियन जिसका क्षेत्रफल है, एरिया है 165 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर और जिसकी गहराई है 11 किलोमीटर, पैसिफिक ओशियन। चलिए पैसिफिक ओशियन देख लेते हैं कितना बड़ा है। देखिए पैसिफिक ओशियन, इसने एशिया से, देखो एशिया, मैं, मैं बैक वाला, मैं बैक का फोटो ले आया, मैंने कहा बैक का फोटो खींचो बच्चों के लिए। लो एशिया से इसने किसको, ये रहा ना एशिया मेरा, मेरा इंडिया, ये देखो एशिया पूरा का पूरा। इसने अमेरिका से नॉर्दर्न, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका, मतलब अमेरिका को एशिया से डिवाइड कर दिया है, इतना विशाल है ये, ठीक है, प्रशांत महासागर, ठीक। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों। Which is the deepest ocean, सबसे गहरा, सबसे गहरा, सबसे लार्जेस्ट भी पढ़ लिया, सबसे गहरा, यस, जल्दबाजी नहीं करनी, Pacific ocean, very very good, very good. Shanvi से बात करेंगे। Shanvi, how many oceans are there in the world? Shanvi से बात करेंगे।
Sir five.
Five oceans are there in the world. बेटा कौन कौन से हैं? <laughs> सर सबसे बड़ा ओशियन कौन सा है? पैसिफिक ओशियन सबसे बड़ा ओशियन।
Pacific Ocean.
उसके बाद आर्कटिक ओशियन सबसे छोटा, भाई सबसे बड़ा सबसे छोटा तो याद करो आर्कटिक। उसके बाद अटलांटिक ओशियन, उसके बाद इंडियन ओशियन, साउदर्न ओशियन, ठीक है। चलिए पांचों ओशियन हो गए। पृथ्वीराज बहुत बहुत डांस कर रहा है। फिफ्थ हो गया इसका आंसर, फाइव ओशियंस। तो सेवन कॉन्टिनेंट्स, फाइव ओशियंस, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक। चलो देखते हैं, मेरे को याद दिलाना, मेरे को बताना है परसों का कुछ छूटा हुआ है, ठीक है। कल का छूटा हुआ तो बता दिया, प्रोटीन से कवाशियोरकर, प्रोटीन नहीं खाओगे तो कवाशियोरकर की डिजीज हो जाएगी। अब क्या दिखा रहा हूं मैं, वही पैसिफिक ओशियन बार बार, सबसे डीपेस्ट, बहुत बड़ा होता है। ये रहा नॉर्थ पैसिफिक ओशियन, ये north Pacific ocean, south Pacific ocean. Pacific ocean की तो लड़ाई चल रही थी चाइना और रशिया के बीच में कि हमें चाहिए, इनकी अब आपस में टकराव चलता रहता है। ब्रैकफिश का मतलब होता है खारे पानी की झील, मतलब खारा पानी, खारे। तो ना which is the India's largest brackish water lake, कौन बताएगा?
Sir Chilka lake.
Chilka lake, very good. Chilka lake is the largest brackish water lake. Chilka lake is in which state, कौन से स्टेट में है?
ये वुलर जो है फ्रेश वाटर की लेक है, याद रखना। भारत की सबसे बड़ी fresh water lake Wular Jammu Kashmir में। छिलका लेक कहाँ पर है बताइए? छिलका लेक इज इन कहाँ पर? उड़ीसा। लिखिए, छिलका लेक भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी नदी उड़ीसा में, लिख लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, उड़ीसा में छिलका लेक, याद रखना क्वेश्चन आया हुआ है, उड़ीसा में छिलका लेक पूछेगा। लो ये लो, लेक का क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है।
सर जब उड़ीसा की बात होती है सर मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है सर।
उड़ीसा की बात होती है तो
सर मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है सर।
है अच्छा तो लगेगा ना, बर्थ प्लेस है ना उड़ीसा, है ना, है ना अंशुमान? उड़ीसा में रहते हो क्या आप? तो उड़ीसा में ही छिलका लेक है, अंशुमान के घर के पास में ही छिलका लेक है, सारे बच्चे लिख लो, अंशुमान के घर के पास उड़ीसा में छिलका लेक। मैंने मैप में दिखा दिया ना बच्चों को, मैप दिखाना बहुत जरूरी है। अच्छी उड़ीसा बे ऑफ बंगाल के पास है। देखो उड़ीसा से कौन सी खाड़ी लगती है? बे ऑफ बंगाल का समुद्र टकराता है उड़ीसा के तट पे। कौन? और जगन्नाथ स्वामी पड़ा था ना, जगन्नाथ पुरी उड़ीसा में ही है। और देख लो आप, उड़ीसा में छिलका लेक भी है। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं, मैप से पढ़ा करो। Kolleru lake between Krishna and Godavari, Krishna नदी और गोदावरी नदी के बीच में कोलरू लेक है, बताइए कहां पर? ऑप्शन बोलिए। कोलरू लेक, कोलरू लेक, तुक्का ना मारे, अगर नहीं पता है तो शांत बैठे, तुक्का ना मारे। कोलरू लेक इज इन, देखिए कोलरू नदी गो, गोदावरी ऐसे बहती है, कोलरू यहां पर है आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा। Kolleru lake is in Andhra Pradesh. Pulicat, Pulicat and Kolleru दोनों आंध्र प्रदेश में है, लिख लो। पुलिकैट लेक और कोलरू झील आंध्र प्रदेश में है, इंपॉर्टेंट है, आएगी। कोलरू झील आंध्र प्रदेश में है, याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती, लिख लीजिए, आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती। अरे हैदराबाद तो नहीं है बच्चों, आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद नहीं है, आम अमरावती हो गई है। हैदराबाद की, हैदराबाद तो तेलंगाना की राजधानी है। किसकी? तेलंगाना, तेलंगाना जो आंध्र प्रदेश से क्या हो गया, अलग हो गया, एक और स्टेट बन गया तेलंगाना। तो यहाँ पर पुलिकेट कोलरू आंध्र प्रदेश में, याद रहेगा। Chilka, brackish water lake is in Odisha, Kolleru and Pulicat is in Andhra Pradesh, Amaravati. चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए, where is Dal lake? Dal झील कहाँ पर है? डल झील घूमने भी गए होंगे कुछ बच्चे तो। डल झील इज इन, डल झील कहाँ पर है? डल झील जम्मू कश्मीर में है। डल के किनारे तो घूमने का मजा ही अलग है। चलिए डल झील देख लेते हैं। डल झील ये रही, ये देखो श्रीनगर कहाँ पर है? डल झील श्रीनगर में है, देख लीजिए, ये रही डल जी। कौन कुछ, कोई कुछ कह रहा है क्या बच्चा?
यस सर डल झील जम्मू कश्मीर में।
कश्मीर में है, ठीक है ना, जम्मू एंड कश्मीर, कश्मीर में।
यस।
Which of the following lake largest lake of Tibet? कौन सी लेक तिब्बत की सबसे बड़ी लेक है? तिब्बत की सबसे बड़ी लेक। वेरी गुड, साहिल ने आंसर सही दिया है, वेरी गुड। पृथ्वीराज ने सही आंसर दे दिया, गुड। सबसे बड़ी लेक है कुकनूर लेक, तिब्बत की सबसे बड़ी लेक। ये भी ब्रैकिश, ये भी ब्रैकिश वाटर, ब्रैकिश वाटर की लेक है, कुकनूर लेक तिब्बत में है। अब कुछ बच्चों को तिब्बत समझाओ कि कहाँ पर है तिब्बत, समझ में आता ही ना बात। ये देखो इधर का पूरा पूरा एरिया जो है तिब्बत, इधर से नेपाल, उसके बाद तिब्बत सारा का सारा। आ गई बात समझ में? तिब्बत। चलो कुकनूर लेक देखते हैं। तिब्बत में देख लो, ये रहा, ये अपना इंडिया समझ में आ रहा है ना, ये इंडिया, और इंडिया के ऊपर है पूरा तिब्बत का मैप, पूरा का पूरा किसका, और तिब्बत के आगे मंगोलिया, जहाँ से आया था कौन, चंगेज खान। चंगेज खान बड़ा खतरनाक था, चंगेज खान मंगोलियन। पता है क्या करता था, पता है आपको कि एक कहानी सुनाता हूँ इंटरेस्टिंग। चंगेज खान बोलता था कि जो मेरे आगे सिर ना झुकाए उसका सिर काटो और लगा दो, टीले के टीले बना दो, पूरे एकदम टीले, मीनार बना दो, किसकी, स्कल्स की, स्कल ही तो, ये हमारा स्कल ही तो होता है। तो बोलता था स्कल की मीनार बना दो, और उसके बाद वो चेक करता था कि कोई डिफेक्ट तो नहीं है इसमें, और अगर डिफेक्ट हुआ तो साइड में जो खड़ा है उसी का गला काट के बोले लगाओ डिफेक्ट है इसमें, तुरंत लगाओ, तुरंत लगवाता था। तो चंगेज खान खतरनाक, मंगोलिया, ये देखो मंगोलियन, यहीं पर है वो लेक कुकुनूर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट देख लो। The largest brackish water lake in India, Chilka पूछ लिया उसने कहाँ पर है चिल्का लेक, उसने पूछ लिया चिल्का लेक कहाँ पर है। अब दिक्कत होगी क्या, Chilka lake, Shanvi very good answer आ गया उड़ीसा। जब देख लिया तो फिर क्या दिक्कत है। कोलरू और पुलिकेट लेक आंध्र प्रदेश, पता ही चल गया। तमिलनाडु वाटर हार्वेस्टिंग करने वाला, रेन वाटर हार्वेस्टिंग करने वाला पहला राज्य तमिलनाडु। चलिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ये लो उड़ीसा में चिल्का लेक आ गई, उड़ीसा में क्या आ गई, चिल्का लेक। मैप से पढ़ लिया बच्चों ने तो रट गया उनको। चलिए आंसर तो बच्चे आधे घंटे में कर देते हैं, पूरा पेपर ही कर देते हैं। Which of the following is the largest fresh water, fresh water lake in India? खारे पानी की लेक नहीं पूछी, फ्रेश वाटर, खारे पानी वाली छिलका हो गई। Fresh water lake is Wular lake, जो कि कहां पर है बच्चों, कहां पर? इंडिया में नीचे है कि ऊपर है? हाँ ऊपर, कश्मीर में। वेरी गुड, ये है कहां पर? कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में वुलर लेक। और ये बताओ छिलका लेक कहां पर है? उड़ीसा में, यहां पर, ठीक है। उसके बाद कौन सा है? पुलिकेट, पुलिकेट लेक बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। पुलिकेट आंध्रा में है, Pulicat lake is in Andhra Pradesh. Kolleru और पुलिकेट आंध्रा में, कुकनूर तिब्बत की सबसे बड़ी, छिलका ब्रैकिश वाटर लेक भारत की सबसे बड़ी, वुलर फ्रेश वाटर लेक। चलिए तिरालीसवां क्वेश्चन आपके सामने, फोर्टी थर्ड, ये देख लो, ये आ गया पूरा पूरा, ये देखो पूरा घेर रखा है इसने वुलर ने, फ्रेश वाटर लेक है पूरी पूरी हमारी। कुछ तो पीओके में भी चली गई है, पाकिस्तानों की पेड़ में भी गई हुई है। Wular lake, fresh water lake. In which region drip irrigation, याद रखना drip, drip irrigation is very useful. कहां पर यूजफुल होगा, कौन सा? बूंद बूंद पानी करके, एक एक बूंद, मान लो ये पौधा है ना, तो सिर्फ एक एक बूंद पानी इस पौधे पे गिरेगा बस, फालतू जगह पानी नहीं जाएगा। That is called drip irrigation. सबसे ज्यादा वाटर कंजर्व होता है ड्रिप इरिगेशन में, सबसे ज्यादा पानी की बचत होती है, याद रखना। बूंद बूंद पानी, बूंद बूंद पानी गिरेगा तो पानी की बचत वहां पे होगी ना जहां पे ज्यादा सूखा पड़ेगा। ड्राई रीजन्स में, याद रखना, ड्राई रीजन्स में ड्राई ये ड्रिप इरिगेशन होती है। चलिए ड्रिप इरिगेशन नेक्स्ट देख लेते हैं बेटा, ड्राई रीजन्स में कहां पर होती है सबसे ज्यादा? मेघालय में। मेघालय बहुत फॉलो करता है ड्रिप इरिगेशन को, समझना, मेघालय ने ही फॉलो कर रखा है, ठीक है ना। एक, एक बैम्बू से भी होती है, बैम्बू से है ना, नागालैंड साइड बैम्बू। चलो देख लेते हैं। Which irrigation practice, which irrigation practice leads to maximum water conservation? किसमें सबसे ज्यादा पानी की बचत होगी? सबसे ज्यादा पानी की बचत ड्रिप इरिगेशन में। चलिए वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। चलिए इसका आंसर लेते हैं क्रिस्टी से। क्रिस्टी अगले का आंसर बताओ बेटा, अगले का आंसर क्रिस्टी से ले रहे हैं। क्रिस्टी नेक्स्ट का आंसर बताइए।
Sir Tamil Nadu.
Tamil Nadu, which state introduce rain water harvesting in India? सबसे पहले किसने किया? तमिलनाडु ने, याद रहेगा। कोलरू और पुलिकेट, अरे शशांक शेखर बॉटल लेके डांस कर रहा है, ठीक है, डांस करो, खूब मजे से पढ़ाई करो, ठीक है। जोग फॉल और कुचिकल फॉल, जोग फॉल और कुचिकल फॉल कौन बता रहा है? शानवी बताओ, जोग फॉल और कुचिकल फॉल कहां पर है? कोई मेरे, मेरे दिमाग में जो बच्चा आ जाएगा बोल दूंगा मैं, फटाफट बताओ।
Sir Karnataka.
Karnataka में जोग फॉल और कुंचिकल फॉल, वेरी गुड। अब ये क्या आ गया, ये कौन सा स्टेट है शानवी? कौन सा स्टेट? सबसे नीचे, सबसे साउदर्न मोस्ट पार्ट, सबसे नॉर्थ में है जम्मू कश्मीर और सबसे साउथ में इंडिया के साउथ में क्या है? देखो इंडिया का ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउदर्न मोस्ट पार्ट, ये ईस्टर्न और ये वेस्टर्न। साउथ में क्या है सबसे साउथ में? अरे तमिलनाडु यार। शानवी तुम भी कैसी बात कर रही हो शानवी, तमिलनाडु अभी वाटर हार्वेस्टिंग करवाई थी ना, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। और तमिलनाडु के ऊपर क्या है, इधर क्या है, उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका, महाराष्ट्र। देखा करो बेटा, देखा करो, मैप भरना सिखाएंगे आपको, ठीक है, प्रैक्टिस करना, आप मैप भरेंगे साथ में।
Water is the purpose of rain, what is the purpose, क्या पर्पस है, मेन पर्पस क्या है? मैंने बताया आज main purpose rain water harvesting का सबसे मुख्य कारण, सबसे मेन पर्पस। कुछ बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं, कुछ सही भी दे रहे हैं, कुछ सही दे रहे हैं। मैंने आज बोला है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग का सबसे बड़ा मकसद ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करना। बार बार बोल रहा हूं, सबसे बड़ा मकसद है ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करना। ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा तो ट्यूबवेल से पानी निकाल के खेत में डाल देंगे, ग्राउंड में ही पानी नहीं होगा तो कहां से लाओगे? सबसे बेसिक मतलब है, मान लो आप रात को सो गए और रेन वाटर हुआ, तो आपने अगर सिस्टम बना रखा है, खादिन वादिन बना रखा है रेन वाटर हार्वेस्टिंग का, सब जमीन में जाएगा पानी, और टू रिचार्ज ग्राउंड वाटर। ज़्यादातर रेन वाटर हार्वेस्टिंग के सिस्टम्स में आपने देखा होगा कि पानी को क्या करते हैं, ग्राउंड में जाने के लिए छोड़ते हैं, अलाउ करते हैं ग्राउंड में जाने के लिए। तो सारे बच्चे ध्यान रखेंगे, सबसे बेसिक पर्पस है रेन वाटर हार्वेस्टिंग का टू रिचार्ज ग्राउंड वाटर। समझ में आ रही बात? समझ में आ रही बात? बोर तो नहीं हो रहे? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए। रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो रही है ना, देखो यहाँ पे लगाया सारा का सारा पानी टैंक में, लेकिन नीचे से जमीन को कच्चा छोड़ा जाता है भाई, ताकि पानी कहाँ जाए, सारा पानी जाए ग्राउंड में, मतलब कुछ पानी ग्राउंड में भी जाए। तो मजा आया कि नहीं क्लास में? बोर तो नहीं हुए? चलिए, लेकिन मुझे किसी ने ध्यान।